हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका मेरे YouTube channel the pen over में। आप लोगों ने बहुत कोई नोटिस किया होगा कि मैं बहुत ही चीप पेपर में लिखता हूँ, पैंतालीस रुपये पचास रुपये वाले नोटबुक्स है। तो ये तीन सौ वार का नोटबुक है नवनीत, और आज मैं इसका रिव्यू तो नहीं बट एक पेन का रिव्यू ले आया हूँ जो कि मैं बहुत दिनों से नहीं कर पाया था। तो वो पेन होने वाली है ये। तो खोल के देखा जाए इसमें क्या है। तो ये Pilot Metropolitan Fountain Pen है, जिससे कि मैंने पहले अनबॉक्सिंग कर दी थी और फर्स्ट इंप्रेशन वीडियो नहीं बना भी लिया था, नहीं देखा है तो जाके देख लीजिए। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं बिना किसी देरी के, और इस वीडियो में इसके पार्ट्स कवर करूँगा और आपको एक मेजरमेंट भी दूंगा, माई लाइक्स एंड डिसलाइक, और उसके बाद होगा एक छोटा सा राइटिंग सैम्पल, जो कि मैं कोशिश करूँगा कि एक अच्छा राइटिंग में दे पाऊँ, क्योंकि मेरी राइटिंग बहुत ही ख़राब है, आप लोगों बहुत आप लोगों ने देखा होगा। बट क्या करूँ, कैमरा में लिखते वक्त राइटिंग अच्छी नहीं बन पाती है, फिर भी आप लोगों के लिए मैं उसे सही करने की कोशिश करूँगा। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैं एक चीज़ बता दे देना चाहता हूँ कि ये एक तरह से डिस्क्लेमर ही समझ लीजिए, जिस जो भी बात मैं कहूँगा वो मैं अपने एक्सपीरियंस की वजह से कहूँगा। मैं किसी का भी जो है यहाँ पे प्रचार नहीं कर रहा हूँ या फिर किसी भी ऐड को, किसी भी ब्रांड को बुरा नहीं कर रहा हूँ या फिर अच्छा नहीं कह रहा हूँ। मैं यहाँ पे कोई भी एडवर्टाइजमेंट के लिए नहीं आया हूँ और ना ही मुझे पे किया जाता है कभी, और मेरा उतना चैनल बड़ा भी नहीं है जो मुझे पे किया जाए। बट मैं यहाँ पे अपने एक्सपीरियंस शेयर करूँगा। हो सकता है किसी को ये पेन अच्छा लगता हो, हो सकता है किसी को नहीं लगता होगा। तो यहाँ पे मैं अपने एक्सपीरियंस करूँगा, तो हो सकता है person to person experience vary कर सकता है। तो मेरा रिव्यू मैं अपने अपने पर्सपेक्टिव में दूंगा जो मैंने इस पेन के बारे में फ़ील किया है। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं, और एक इस वीडियो को ज़रूर देख लीजिएगा अगर आप ये पेन लेने वाले हो तो। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम इसके पार्ट्स कवर कर लेते हैं। आप देख सकते हैं इसका पेंट जॉब काफ़ी सही है, बट मैंने एक मेरे मेरे दोस्त है, वो भी यूट्यूबर है, उनका चैनल है पेनाटॉमी, तो उन्होंने मुझे बताया था कि यहाँ पे यहाँ से उनका कलर निकलने लग रहा है। तो मैंने अभी तक दो महीने यूज़ कर लिया है, मुझे तो कोई वैसी चीज़ एक्सपीरियंस नहीं हुई है। हो सकता है बाद में हो सक हो, पर फ़िलहाल तो इसका पेंट जॉब काफ़ी सही चल रहा है। और कैप के अंदर ये देख सकते हैं ग्रिप भी काफ़ी सही है। जो निब है वो स्टेनलेस स्टील है। थोड़ा सा क्लोज़र लुक दे देते हैं। कैप जो काफ़ी स्टिफ है, देख सकते हैं आप, देख सकते हैं यहाँ पे जापान जापान है और यहाँ पायलट है, पायलट जापान यहाँ पे भी दी गई है। और ये एक मीडियम निब है, जैसा कि आप देख पा रहे हैं, पायलट एम जापान निब की इंग्रेविंग। ये आप डिज़ाइन देख सकते हैं, ये लेज़र डिज़ाइन है।
ऐसा क्रोकोडाइल आता है, लेपर्ड आता है, फिर वाइट टाइगर आता है, बहुत से डिज़ाइन आते हैं। इसमें ये कार्ट्रिज यूज़ कर रहा हूँ जो कि इसी पायलट कार्ट्रिज है। इसके साथ कार्ट्रिज नहीं आया था, कन्वर्टर आया था जो कि यूज़लेस था। तो मेरे पास कार्ट्रिज पड़ा था, वो कन्वर्टर बहुत ही ख़राब था, उसमें इंक जाती ही नहीं थी। हो सकता है मुझे यूज़ करने नहीं आता होगा। तो आजकल के जो पुश टाइप या फिर कन्वर्टर आते हैं वो बेटर होता है, या फिर ट्विस्ट टाइप वो वाले अच्छे रहते हैं। ये इंक ब्लैडर वाला कन्वर्टर था, पाइप जैसा कुछ इसमें अंदर था, वो बहुत ही घटिया था, इसलिए मैंने उसे निकाल के कार्ट्रिज लगा दिया। कार्ट्रिज में भी पायलट का इंक है, पायलट इंक मेरे ख़त्म ही होने वाला है, ज़्यादा बचा नहीं है। पार्कर का एक ब्लू इंक है और एक ब्लैक इंक बचा हुआ है, मुझे लगता है मंगाना पड़ेगा। पेंट जॉब काफ़ी सही है। और ये जो है ये सिंगल पीस में बना हुआ है, बहुत कोई यहाँ पे क्रोम लगा देते हैं डिज़ाइन करने के लिए ऊपर, पर इसमें ऐसा कोई चीज़ आपको देखने को नहीं मिलता, बट वो चीज़ अच्छी भी लगती है। तो ये काफ़ी स्ट्रेट फॉरवर्ड डिज़ाइन है और ओवल ओवल शेप का एक कैप्सूल जैसा लग रहा है वैसा है। निब है जो स्टेनलेस स्टील में बता चुका हूँ। अब इसका मेजरमेंट को बात करते हैं। मेजरमेंट में ये जो है ये 14 सेंटीमीटर लॉन्ग है, कैप्ड 14 सेंटीमीटर लॉन्ग है। अनकैप्ड ये 12.7 सेंटीमीटर, पोस्टेड ये है आपका 15 सेंटीमीटर लॉन्ग। तो ज़्यादा कुछ ख़ास साइज़ भी नहीं है, ठीक ठाक साइज़ है। साइज़ के हिसाब से ये बड़े हाथों के लिए ठीक है, बट जो ग्रिप के बारे में बताऊंगा तो वो आपको पता चल जाएगा कि ये किन सभी हाथों के लिए है। तो चलिए अब हम मेरे लाइक्स और डिसलाइक्स के बारे में बात करते हैं। सबसे पहला लाइक है वो है इसका निब, और इसका निब मेरा एक डिसलाइक भी है, बताऊंगा कैसे। सबसे पहला लाइक है निब। निब की जो कंसिस्टेंसी है सही है, बट स्मूथ पेपर में काफ़ी सही परफॉर्म परफॉर्म करता है। थोड़ा सा ये ड्राई था जब आया था तो थोड़ा सा वेटनेस बढ़ा था। मैं पायलट को ये कहना चाहता हूँ कि थोड़ा अपने निब कंसिस्टेंसी में ध्यान दे, निब को जो है वो अच्छा जितना एडजस्टमेंट हो सके वो करके भेजे, भले थोड़ा प्राइस बढ़ा दीजिए, पर मुझे अच्छी अच्छा पेन चाहिए भाई, अच्छा ही पेन चाहिए, मुझे ख़राब पेन नहीं चाहिए। ये निब लिखता काफ़ी सही है, शुरू में भी काफ़ी सही लिखता था, बट थोड़ा सा ड्राई था। अभी भी ये काफ़ी सही लिखता है, मैंने थोड़ा वेटनेस इसकी बढ़ा दी है। स्मूथ तो ये पहले भी लिखता था, अभी भी लिखता है, बट पार्कर I am इससे क्वाइट क्वाइट स्मूथ है, इससे ज़्यादा स्मूथ है, बट ये भी कम नहीं है किसी भी हिसाब से। दूसरी लाइक है वो है इसका जो कैप है, ज़्यादा प्रेशर नहीं लगाना पड़ता है खोलने बंद करने के लिए, तो ये भी काफ़ी सही है। और आप जो ये साउंड सुन रहे होंगे वो भी काफ़ी सेटिस्फाइंग है। तीसरी चीज़ है पेंट पेंट जॉब तो मुझे अभी तक तो कोई इशू नहीं दिखा, और तीसरी चीज़ है वही पेंट जॉब जो इसका काफ़ी सही है और कंस्ट्रक्शन क्वालिटी भी इसकी काफ़ी बेटर है। वो चौथी चीज़ है जो कंस्ट्रक्शन क्वालिटी, मेटल की जो क्वालिटी है वो फील होती है कि हाँ ये एक अच्छा पेन है, आप एक अच्छे ड्यूरेबल पेन से लिख रहे हो। गिर भी जाएगा तो तो हो सकता है, ज़्यादा कुछ नहीं हुआ है, मुझसे दो तीन बार गिर चुका है बट कुछ हुआ ही नहीं है। दो तीन महीने से मैं इसे यूज़ कर रहा हूँ और नॉर्मल मैं इसे डेली कैरी या फिर घर में भी रखता हूँ और लिखता रहता हूँ, कोई भी प्रॉब्लम नहीं आती है। बहुत बार रिफ़िल कर चुका हूँ। और उसके बाद एक जो इसका जो डिज़ाइन है, सबसे आखिरी चीज़ जो मुझे बहुत पसंद आई वो है ये, जब भी मैं इसके कैप को यहाँ पोस्ट करता हूँ, किसी भी पेन में यहाँ पे दाग आ जाता है। यहाँ तक कि पार्कर आई I am में भी आ चुका था जब मैं पोस्ट किया था, बट इसमें बिल्कुल भी नहीं आ रहा है, काफ़ी सही है, दाग नहीं आ रहा है। पेंट की जो पेंट का जो लुक है वो भी काफ़ी सही लग रहा है। बट पेंट जॉब के बारे में मुझे नहीं पता, मेरे एक दो, मेरे एक दोस्त यूट्यूबर है पेनाटोमी, उनके साथ हो चुका है। चलिए शुरू करते हैं। अब मैं अब मैं इसका डिसलाइक्स, तो डिसलाइक में निब कैसे है, निब लाइक में भी है, डिसलाइक में भी है। निब मुझे पसंद है क्योंकि ये स्मूथ है, बट जब मैं इसे थोड़े से भी रफ पेपर में लिखता हूँ, जब पेपर की क्वालिटी थोड़ी सी घट जाती है तो इसका जो निब है वो इंक फ्लो में थोड़ा स्ट्रगल करने लगता है। वैसे जब मैं इसे स्मूथ पेपर में लिखता हूँ तो ये स्मूथ चलता है और इंक फ्लो भी काफ़ी अच्छी रहती है। बट जहाँ इस पेपर की बात करता हूँ, ये भी काफ़ी स्मूथ पेपर है, इसमें काफ़ी सही चलता है। बट जहाँ पे हम बिल्ट वाली कॉपी में जो आती है या फिर अदर कैमलिन की कॉपीज़ आती हैं जो thirty five to forty five rupees में मिल जाती हैं, तो उनमें ये परफॉर्मेंस थोड़ा सा गिर जाता है, तो वो मुझे पसंद नहीं आया। और यहाँ पे ये सेलो एक्सीड किसी भी पेपर में भी सही परफॉर्म कर लेता है, पार्कर I am भी किसी भी पेपर में सही परफॉर्म कर जाता है और पार्कर फ्रंटियर भी। बट पता नहीं इसमें क्या प्रॉब्लम है, इसके जो निब में क्या प्रॉब्लम है जो कि स्मूथ पेपर में ही अच्छा लिखता है। खैर कोई बात नहीं। अब दूसरी चीज़ जो मुझे पसंद नहीं आई, उतनी भी पसंद नहीं आई, थोड़ा सा इसका जो ग्रिप है थोड़ा सा पतला है, मीडियम हाथों के लिए ठीक है, बट अगर आपके हाथ बड़े हैं तो प्लीज़ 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 ये पेन मत लेना, ये पेन आपके लिए है नहीं, आप दूसरा पेन ले लो, ये पेन मत लेना। या ये ग्रिप जो है काफ़ी पतला है, आप देख सकते हैं ज़्यादा ही पतला है। और पेन की साइज़ बड़े हाथों के हिसाब से ठीक है, बट जो ग्रिप है वो मीडियम है हाथों के लिए है। और पेन का वेट भी ज़्यादा नहीं है जो आप देख सकते हो। और दूसरी चीज़ जो अगली चीज़ जो मुझे एकदम पसंद नहीं है वो थी इसकी कन्वर्टर, जो कि मैंने ऑलरेडी खो दी है। वो बिल्कुल ही पसंद पसंद नहीं आई थी। वो ब्लैडर जैसे थी, जो उसके जो पीछे थे वो उसे ऐसे पुश करना पड़ता था, फिर निब को डालना पड़ता था, फिर छोड़ने छोड़ने से उसके ब्लैडर में इंक आ जाती थी। उस टाइप का कन्वर्टर मुझे बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता है। अब चलिए राइटिंग सैंपल की बारी आ गई है। और कोशिश करूँगा कि मैं राइटिंग जितना से जितना अच्छा हो सके हो जाए।
चलिए अब लिख करके देखते हैं कि ये कैसा लिखता है। स्मूथ पेपर है तो ये काफ़ी अच्छा ही लिखेगा। हम्म काफ़ी सही लिख रहा है। और इस ये है मीडियम निब, स्टील स्टील का है, मीडियम निब स्टील, और इंक है। चलिए अब इसे कुछ लिख करके देखते हैं। हम्म काफ़ी सही परफॉर्म कर रहा है। और वेटनेस टेस्ट कर लेते हैं। तो थोड़ा सा इम्प्रूवमेंट मैंने किया था इसमें। पायलट इंक भी काफ़ी जल्दी सूख जाती है, बट ये ठीक ठाक है, उतना भी कम नहीं है। और लाइन वेरिएशन ज़्यादा नहीं मिलेगी क्योंकि ये लाइन वेरिएशन के लिए बना नहीं है ये पेन। ये विदाउट लाइन वेरिएशन, ये लाइन वेरिएशन के साथ है, ये विदाउट लाइन वेरिएशन। तो ये ऐसे ही लिखता है। दो निब साइज़ के साथ आता है, फ़ाइन और एक्स्ट्रा, फ़ाइन और मीडियम। जो फ़ाइन वाला है वो ड्राइंग करने के लिए सुना है काफ़ी बेहतर है। मैंने इस्तेमाल किया नहीं, नहीं किया है फ़ाइन वाला, बट इसी से ड्राइंग करके देख लेते हैं ये कैसा है।
मेरी ड्राइंग भी ख़राब है। <laughs> कुछ और लिख करके देखते हैं। सॉरी, ये ड्राइंग बहुत ही ख़राब बन गई, खैर कोई बात नहीं। ये पेन लिख काफ़ी सही रहा है, without any problem, it is writing very nicely. एक अच्छी सी ड्राइंग बना के देखते हैं कैसा बनता है। एक इंडियन फ्लैग और बनाते हैं, जितना अच्छा से मैं बना सकूँगा। भाई देश का फ्लैग है, मैं ना बना सकूँ तो लानत है भाई मेरे ऊपर। मेरा देश महान है। पिछली वाली से ये थोड़ा सा बेटर था, काफ़ी सही है। पेन भी काफ़ी सही लिख रहा है और इसकी राइटिंग भी काफ़ी सही है और मुझे ये पेन काफ़ी ज़्यादा पसंद आ रहा है। तो आपके इस पेन के बारे में क्या ख्याल है, प्लीज़ मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। फ़िलहाल तो ये पेन मुझे काफ़ी सही लग रहा है। अगर आपके मीडियम हाथ है तो इसे लेना और स्मॉल हाथ है तो लेना, ये क्योंकि इस पेन का वेट भी ज़्यादा नहीं है तो आपके लिए ठीक रहेगा। बट अगर आपके हाथ बहुत बड़े हैं तो प्लीज़ इसे मत लेना, मैं इस पेन को रिकमेंड नहीं करूँगा। उसके बदले आपको दूसरा पेन सर्च कर सकते हो। और एक और वीडियो आएगी जिसमें मैं इस पेपर को रिव्यू करूँगा और एक और वीडियो मैं बनाऊँगा जो कि है how to take care of fountain pens. सभी तरह के फाउंटेन पेन्स मैं वॉश करके दिखाऊंगा आप, आपके सामने, जो प्रैक्टिकल किया जा सके और नहीं भी किया जा सके। अगर मैं कर भी नहीं पाऊँ किसी फाउंटेन पेन को वॉश, तो मैं उसको वॉश करने का तरीका आपको ज़रूर बताऊंगा, उसे कैसे केयर करते हैं, पूरी पूरी गाइड में बताऊंगा उस फाउंटेन पेन के बारे में। तो उस तो ज़रूर देखिएगा, वो, वो भी वीडियो जल्दी ही आएगी दो तीन दिनों के अंदर। तो आशा करता हूँ आप सबको मेरा ये वीडियो काफ़ी बेटर लगा होगा, पहले से मेरी राइटिंग काफ़ी सही लगी होगी। अगर आपको सही लगी होगी तो प्लीज़ कमेंट में ज़रूर बताना। और आशा करता हूँ सबको मेरा वीडियो अच्छा लगा होगा और अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा तो ज़रूर लाइक कीजिएगा, प्लीज़ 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 मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और मेरे वीडियो को शेयर कीजिएगा। जिस जिसे भी ये पेन लेना है वो प्लीज़ मेरा वीडियो ज़रूर देख लेना। तो चलता दोस्तों, मिलूँगा एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए प्यार भरा गुड बाय।